आपको बता दें, स्तनों में सूजन होना ये कोई आम बात नहीं है, इसलिए जब भी आप ऐसा कुछ महसूस करें तो आपको इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अक्सर स्तनों में सूजन का एहसास हमें तब होता है जब हमारे एक या फिर दोनों स्तनों का आकार बढ़ रहा होता है। जब भी स्तनों में सूजन आती है तो आप कोमलता, पीड़ा, दर्द, गांठ का भी एहसास करते होंगे। कई बार हार्मोनल चेंजेस की वजह से भी ब्रेस्ट में सूजन आ सकती है। ब्रेस्ट में आई सूजन का उपचार करवाने से पहले हमें इस बात को समझना चाहिए कि आखिर स्तनों में सूजन आने के कारण क्या है, जिससे अगर हमारे ब्रेस्ट में पहले से ही सूजन है तो उसके पीछे के कारणों को समझ सके, और अगर आपकी ब्रेस्ट में सूजन नहीं है तो आपको उन चीज़ों से बचने का प्रयास करना चाहिए। लेकिन सबसे पहले हम आपको बता दें, स्तन के चार मुख्य टिश्यू स्ट्रक्चर से बने होते हैं, जिसमें शामिल है fat tissue, milk duct, gland और कनेक्टिव टिश्यू। और इन टिश्यू में उतार चढ़ाव आने की वजह से ही ब्रेस्ट में सूजन होने की समस्या होती है। स्तनों में सूजन होना कैंसर का भी रूप ले सकता है, इसलिए ज़रूरत है कि समय रहते ही इस पर गौर किया जाए। चलिए आपको बता देते हैं आखिर किन कारणों की वजह से स्तनों में सूजन आ जाती है। PMS यानी कि प्री मेंस्ट्रुएशन सिंड्रोम ब्रेस्ट में सूजन आने का एक आम कारण है। बता दें, हर महीने में पीरियड्स आने से पहले महिलाओं का एस्ट्रोजन उत्पादन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके शरीर में अन्य परिवर्तनों के साथ कई हार्मोनल बदलाव भी होते हैं। आपके ब्रेस्ट डक्ट और मिल्क डक्ट के बढ़ने का कारण बन सकता है, जिसके कारण शरीर में वाटर रिटेंशन भी हो सकता है, जिससे स्तन की सूजन बढ़ सकती है। इसलिए जब आपका पीरियड शुरू हो तो PMS से संबंधित सभी लक्षणों में सुधार होता है और स्तन में सूजन का एक महत्वपूर्ण कारण स्तन कैंसर भी हो सकता है। वैसे तो विभिन्न प्रकार के स्तन कैंसर होते हैं, परंतु सूजन वाले स्तन कैंसर इन्फ्लामेटरी ब्रेस्ट कैंसर के कारण अवरुद्ध लिम्फ वेल्स के परिणाम स्वरूप आपके स्तनों में सूजन पैदा हो सकती है, जिसकी वजह से आपके स्तनों में ट्यूमर बहुत ही कठोर और दर्दनाक गांठ के रूप में प्रकट हो सकता है। इसी के साथ और भी कुछ अन्य कारण हैं, वो भी हम आपको बता देते हैं। खाद्य पदार्थ और पेय जैसे अधिक मात्रा में कैफीन या नमक का सेवन करते हैं तब भी ब्रेस्ट में सूजन का एहसास कर सकती हैं। कुछ दवाएं जैसे कि जन्म नियंत्रण की गोलियां जिसमें एस्ट्रोजन होता है, उनका सेवन करना भी सूजन का कारण बनती है। आपके द्वारा गर्भवती होने पर होने वाले शारीरिक परिवर्तन की वजह से भी स्तनों में सूजन आ सकती है। डिलीवरी के बाद, बच्चे के जन्म के बाद भी सूजन हो सकती है। फाइब्रोसिस्टिक स्तन रोग एक ऐसी स्थिति है जहां आपके स्तन में नॉन कैंसरस लंप विकसित हो जाते हैं, जिस वजह से स्तनों में सूजन आ जाती है। ये कुछ वजह थी जिस वजह से आप अपने स्तनों में सूजन का एहसास करते हैं। cureyen हेल्थ डेस्क से आरती की रिपोर्ट।